हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Studydialogues में। आज के सेशन में हम लोग 8 MCQs को डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, चाहे आप I S P S की क्यों ना कर रहे हो या फिर SSC, टीचर्स, दरोगा, रेलवे, MTS, आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, किसी भी स्टेट की क्यों ना कर रहे हो, ये हर एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब क्यों है इंपॉर्टेंट? देखिए, आपको खुद ही पता है कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आए दिन कट ऑफ जो है वो बढ़ती चली जा रही है और कट ऑफ को क्लियर कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो गया है। तो हम लोग उसी लेवल के और स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लाते हैं अपनी इस जीएस की सीरीज़ में, जिससे कि आपको ये जो कट ऑफ ये है ना, इसको क्लियर करवाने में आपकी हेल्प होगी। और अब तक हम लोग 33 ऐसी वीडियोस बना चुके हैं जिनमें कि 8-8 क्वेश्चंस हैं, तो आप उनको जाइए, पढ़िए और अपने अंदर, अ, जो है कॉन्फिडेंस फील करिए। जब आप उनको पढ़ते हैं ना, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है और आपके अंदर खुद के अंदर एक गारंटी हो जाती है कि जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपके सामने चाहे किसी भी लेवल का क्वेश्चन क्यों ना आ जाए, आप उसे ज़रूर अटैम्प्ट कर प-, क-, कर पाएंगे। तो फिर आपके लिए कट ऑफ क्या चीज़ है, आप तो नौकरी लेकर आएंगे। और ये हमारा छोटा सा प्रयास है आपके लिए कि हम आपके इस सफलता के सफ़र में आपका साथ दे सकें। और तो चलिए, ये जो सेशन है ये बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, स्किप बिल्कुल ना करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए, ये जो पहला क्वेश्चन है, ये पहला क्वेश्चन क्या कहता है, ये है policy which relates to the government spending, taxing and borrowing. मतलब वह नीति, ये उस नीति के बारे में पूछा जा रहा है जो कि सरकारी खर्च, कर लगाना और उधार लेने से संबंधित है, वह नीति क्या कहलाती है। अब देखिए, ये जो क्वेश्चन है ये हमारी चैनल की कम्युनिटी में हम लोग क्वेश्चन डालते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन हमने वहाँ डाला था, तो वहाँ पर बच्चों ने 75% बच्चों ने इसको ठीक करा है, लेकिन कुछ बच्चे जो हैं वो उसमें कंफ्यूज हैं। किसमें? फिस्कल पॉलिसी में और मॉनेटरी पॉलिसी में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज है। मतलब राजकोषीय नीति और मौद्रिक नीति में थोड़ा कंफ्यूजन है, तो हमने सोचा हम इसको, अ, कंफ्यूजन का आपका दूर कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए, ये जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर आएगा वो फिस्कल पॉलिसी आएगा। अब देखो, सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि फिस्कल पॉलिसी क्या होती है, मतलब राजकोषीय, अ, जो नीति है वो क्या होती है। अब ये जो है ये सरकार के द्वारा बनाई जाती है, ये वो पॉलिसीज़ हैं जो कि हमारी गवर्नमेंट बनाती है। कौन बनाती है? गवर्नमेंट बनाती है। किसको लेकर के? एक तो रिवेन्यू को लेकर के और एक्सपेंडिचर पॉलिसीज़ को लेकर के। तो इसको किसने बनाया? इसको बनाया सरकार ने। और ये जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो किसी भी देश की, किसी भी देश की जो सेंट्रल बैंक है ये वो बनाती है। कौन बनाती है? Central bank. तो हमारे देश की सेंट्रल बैंक कौन है? वो है RBI, reserve bank of India है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या बनाएगी? वो बनाएगी मॉनेटरी पॉलिसी। मतलब देखो, हम इसको अगर कुछ ट्रिक भी लगाएं तो हम ये कह सकते हैं कि मॉनेटरी मतलब पैसा, मुद्रा, और बैंक में क्या होता है, पैसे होते हैं। तो आरबीआई ने क्या बनाया, वो बनाया मौद्रिक पॉलिसी बनाई, मॉनेटरी पॉलिसी बनाई। और सरकार ने क्या बनाई, वो बनाई राजकोषीय, क्योंकि सरकार क्या करती है, राज करती है, है ना, राजकोष को संभालती है। तो वो किसने बनाई, वो बनाई सरकार ने बनाई। ठीक है, दोनों का ही उद्देश्य चाहे सेम होता है। क्या उद्देश्य होता है कि हमारे देश की इकोनॉमी की ग्रोथ करना, ये होता है। प्राइस की स्टेबिलिटी, जैसे कि महंगाई जो होती है वो ज़्यादा महंगाई ना हो हमारे अंदर, है ना, इन्फ्लेशन को रोकते हैं। और क्या होता है, और होता है इनइक्वालिटी, की जो हमारे जो जो समाज है उसके अंदर बराबरी भी आ सके, महंगाई बिल्कुल ना हो, हमारा देश आगे बढ़ सके और प्राइस जो है ये महंगाई ना हो। ठीक है, तो चलिए ये था हमारा पहला क्वेश्चन। तो आप ऐसे ही क्वेश्चंस जो है हमारी कम्युनिटी में जाइए, उनको प्रैक्टिस कीजिए। एग्जाम में जाने से पहले अगर आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे तो ये आपको फ्री के ही नंबर मिलेंगे। ठीक है, एग्जाम में जाने से पहले जितने ज़्यादा हो सके उतने प्रैक्टिस करो। अगर गलत होता है तो कुछ नहीं होता, बल्कि जो बच्चे एग्ज़ाम में जाने से पहले जितने ज़्यादा क्वेश्चंस गलत करते हैं ना, वो उतने ही ज़्यादा एग्ज़ाम में जाके उनको सही भी करते हैं। ये बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। ठीक है, तो चलिए अब ये पहला क्वेश्चन हो गया है। अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है भारत मार्ट फैसिलिटी। अब देखो भारत मार्ट फैसिलिटी है will be opened in, कहाँ पर खोला जाएगा ये? तो ये कतर या फिर संयुक्त अरब अमीरात यूएई या इंडिया या भूटान, किसमें खोला जाएगा? तो ये खोला जाएगा यूएई में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए भारत मार्ट, अगर हम देखें आप सभी ज़्यादातर लोग विशाल मेगा मार्ट में गए होंगे, है ना, विशाल मेगा मार्ट शॉपिंग करने के लिए। तो इसी तरह से ये भारत मार्ट है। भारत मार्ट एक तरह की वेयर हाउसिंग फैसिलिटी है। क्या है? वेयर हाउसिंग फैसिलिटी। ये इंडिया ने खोली है। कहाँ खोली है? यूएई के दुबई में खोली है। ठीक है, दुबई में दो हज़ार पच्चीस तक खुल जाएगी। अभी जब हमारे प्रधानमंत्री यूएई संयुक्त अरब अमीरात में गए थे तब वहाँ पर जाकर ये भारत मार्ट की बात हुई थी और ये कहा गया है कि ये 2025 तक खुल जाएगी। ठीक है, अब ये फैसिलिटी क्या है? जिस तरह से विशाल मेगा मार्ट में उस कंपनी के सारे प्रोडक्ट्स रखे जाते हैं, इसी तरह से भारत मार्ट के अंदर भारत से रिलेटेड सारे गुड्स और प्रोडक्ट्स रखे जाएंगे, जिससे कि वहाँ के देश या फिर जो और फॉरेनर देश हैं वो वहाँ से भारत के सामान को खरीद सकें। ठीक है, अब इसके अंदर भी दो सुविधाएं दे रखी हैं। एक तो है कि आप डायरेक्ट जाइए वहाँ पर और ख़रीद लीजिए। दूसरा है कि यहाँ पर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म दिया गया है।
इसके लिए आपको बस एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, ठीक है, और ऑनलाइन शॉपिंग भी आप लोग वहाँ पे कर सकते हैं। अब ये किसकी तर्ज पर खोला गया है? ये चाइना की तर्ज पर खोला गया है, क्योंकि चाइना ने पहले से ही यूएई में अपना ऐसा मार्ट खोल रखा है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट खबर है क्योंकि हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो अभी यूएई में गए थे, तो वहाँ पे ये समझौता हुआ है। चलो आगे चलते हैं। अब देखो ये फोटो है, ये देखो ये भारत मार्ट है, ये हमारे प्रधानमंत्री हैं, वहाँ पर गए थे, यूएई में गए थे। तो भारत मार्ट में देखिए वहाँ पे विशाल मेगा मार्ट या ऐसे कोई भी और भी शॉपिंग मॉल होते हैं, उनमें से वो होती है गाड़ी, उसमें सामान हम लोग खरीद खरीद के भरते रहते हैं। तो इससे पता चल रहा है कि क्या है ये एक शॉपिंग मॉल कॉम्प्लेक्स इस तरह का है और ये यूएई में है। और यूएई में कहाँ पर है? दुबई में। अब देखो यूएई में एक चीज़ और है, एक तो वहाँ पे दुबई में हुई है, दुबई में ये मार्ट खुला है, और एक है अबू धाबी। अबू धाबी में हमारे प्रधानमंत्री जी ने क्या करा है? टेम्पल का उद्घाटन करा है, ठीक है, मंदिर का उद्घाटन करा है। ये हमने अपनी दूसरी वीडियोस में करवा रखे हैं ये वाले क्वेश्चन, ठीक है। अब देखो हमारे चैनल पर ये जो सीरीज़ है ये तो जीएस की चल रही है, इसी तरह से हमने पॉलिटी की सीरीज़ करवा रखी है, ठीक है। तो उनमें भी हम लोग बहुत ज़्यादा अच्छे क्वेश्चंस करवाते हैं, पूरा एक्सप्लेनेशन देते हैं। उनको पढ़ने के बाद ना तो आपको किसी बुक की खोलने की ज़रूरत पड़ेगी या फिर इंटरनेट खोलने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी, ठीक है। इसी तरह से हम अपनी करंट अफेयर की जो मंथली जो करंट अफेयर है मैगजीन, हम वो करवाते हैं। आप जाइए, हमने जनवरी की करवा रखी है, जिन्होंने जनवरी की नहीं पढ़ी है वो आप पढ़ सकते हैं। और ईयरली की अगर बात करें तो हमने पिछले साल पिछले साल 2023 की पूरे करंट अफेयर को दो वीडियोस में ख़त्म करवा रखा है, आप वो भी कर सकते हैं। और ट्रिक से अगर देखें तो ट्रिक से हम लोग पाँच MCQs करवाते हैं, बहुत अच्छे तरीके से करवाते हैं। आप देखिए ट्रिक्स बहुत अच्छी अच्छी ट्रिक्स लग, लगा रखी हैं और बाकी जो है शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक्स भी हैं, ठीक है। और अगर जो बच्चे मेंस की तैयारी कर रहे हैं, किसकी तैयारी, जब मेंस की मेंस आंसर राइटिंग की तैयारी कर रहे हैं तो हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को समझाते हैं, कवर करवाते हैं। तो हमारे चैनल में जाइए, विजिट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है यीस्ट के बारे में पूछा है। ये यीस्ट जो है वो किसका इंपॉर्टेंट सोर्स है, महत्वपूर्ण स्रोत किसका है यीस्ट। अब यहाँ पर यीस्ट क्या होता है, तो यीस्ट होता है खमीर, ठीक है, यीस्ट होता है खमीर। अब खमीर के नाम से तो बहुत सारे बच्चों को पता चल चुका होगा कि खमीर क्या होता है। देखो खमीर जैसे कि ब्रेड जो बनती है, है ना, ब्रेड का आटा होता है, हम उसमें खमीर अगर डाल दें तो वो आटा क्या होता है, वो फूल जाता है आटा, है ना, तो ब्रेड फूली फूली बनती है। इसी तरह से अगर छोले भटूरे का आटा है, छोले भटूरे के आटे में यीस्ट डाला जाता है तो वो फूल फूल के बहुत बड़ा हो जाता है। जब भटूरे तल के बाहर आते हैं तो कैसे होते हैं, बहुत बड़े बड़े होते हैं, फूले फूले होते हैं ना, स्पंजी स्पंजी होते हैं, तो उसमें खमीर ही डालते हैं। अब यही पूछा है कि इसमें जो है इंपॉर्टेंट सोर्स किस चीज़ का है, तो ये विटामिन बी का है, सी का है, प्रोटीन का है, इन्वर्टेज का है। तो ये है विटामिन बी का। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखो इसमें एक कन्फ्यूज़न होता है कि वैसे यीस्ट के अंदर विटामिन और प्रोटीन दोनों ही होते हैं, लेकिन अगर मोटे तौर पर पूछा जाए, है ना, इंपॉर्टेंट सोर्स अगर पूछा जाए तो इसमें विटामिन बी आएगा, लेकिन इस विटामिन में विटामिन बी ट्वेल्व नहीं आता। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या नहीं आता? विटामिन बी ट्वेल्व नहीं आता। और इसके अंदर प्रोसेस कौन सा होता है? ये प्रोसेस होता है फर्मेंटेशन का प्रोसेस होता है। फर्मेंटेशन के प्रोसेस से ये फूल जाता है, इसका जो आटा होता है ना वो फूल जाता है। और यही प्रोसेस जो होता है वो एल्कोहल, जैसे शराब होती है, उसके प्रोडक्शन में भी यूज़ होता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुआ कि नहीं हुआ? बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी पॉइंट्स हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उनको साथ के साथ आप लिखते चले जाइए, ठीक है, कॉपी में नोट कर लीजिए। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं। अब अगला क्वेश्चन है which of the following is not, not पूछा है यहाँ पर caused by atmospheric refraction of light. और दूसरी बात क्या पूछी है? रिफ्रैक्शन पूछा है, मतलब निम्न में से कौन सी घटना प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण नहीं होती। इसमें पूछा है कि ये जो प्रोसेस है ना प्रकाश का वायुमंडलीय अपवर्तन, इसके कारण नहीं होती है, हमें वो बताना है, ठीक है। अब देखो sun appearing red at the sunset, सूर्यास्त के समय जो सूरज जो लाल होता है ना, शाम के वक्त जब हम देखते हैं तो सूरज हमें लाल लाल दिखता है, क्या ये रिफ्रैक्शन से है? बताओ। हाँ भैया ये तो रिफ्रैक्शन से होती है। अब ट्विंकलिंग ऑफ स्टार मतलब रात, तारों का रात में टिमटिमाना, ये होता है, हाँ ये भी होता है रिफ्रैक्शन से। अब देखो sun appearing higher in the sky than it actually is, सूरज का अपनी वास्तविक स्थिति से ऊंचा दिखना, क्या ये होता है? ये नहीं होता, ठीक है, ये चीज़ नहीं होती। और जो सन है बिकमिंग विजिबल टू और थ्री टाइम्स मिनट बिफोर, जो सूर्य होता है ना सुबह सुबह सूर्य उदय से दो या तीन मिनट पहले उसका दिख जाना, ये इसी प्रोसेस से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, सूरज जो है वो लाल दिखेगा, वो रिफ्लेक्शन से दिखेगा, तारे टिमटिमाएंगे वो इसी प्रोसेस से टिमटिमाएंगे, और दो या तीन मिनट पहले सुबह सुबह जब हमें सूरज दिख जाता है, जिसको हम आंखों से देख सकते हैं अच्छे से, है ना, क्योंकि तब तो वो छुपता नहीं है, तो उस टाइम पे हम देख सकते हैं, तो उस टाइम पे वो रिफ्रैक्शन से ही दिखता है। तो ये हो गया। तो क्या नहीं होता? नहीं होता तो भैया ये नहीं होता कि वो ऊंचा दिखे पहले से, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा ये वाला। अब हम देख लेते हैं कि एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन या फिर वायुमंडलीय अपवर्तन ये क्या होता है। देखिए रिफ्रैक्शन की बात हम कर रहे हैं। रिफ्रैक्शन का मतलब है जब कोई भी प्रकाश की किरण है ना, सूरज की किरण, लाइट की किरण, लाइट रेज जो है वो एक मीडियम से, यहाँ पे मीडियम क्या है, एयर मतलब हवा है, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है वाटर। जब ये रे है, जो लाइट की जो रे है, किरण है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो ये हल्की सी क्या हो जाती है, डिफ्लेक्ट हो जाती है, मुड़ जाती है, ठीक है। इसी के कारण, इसी के कारण जो है हमें ऐसे फिनोमेना देखने को मिलते हैं, थोड़ा टेढ़ा हो जाता है।
वैसे ऐसे सीधा जाना चाहिए था यहाँ से लेके यहाँ तक, लेकिन ये सीधा नहीं गया, थोड़ा सा मुड़ गया है, ठीक है। अब देखो इसका प्रैक्टिकल अगर देखा जाए, आप पेंसिल में कांच के गिलास में पानी भरकर पेंसिल को डालना तो आपको पेंसिल ऐसे टेढ़ी ही दिखेगी, टूटी हुई दिखेगी, है ना। लेकिन ओरिजिनली क्या है, जब हम उसे बाहर निकाल लेंगे हवा में तो ये ऐसी एकदम पूरी सीधी सीधी दिखेगी। यहाँ वैसे ऐसी दिखनी चाहिए थी, लेकिन टेढ़ी क्यों दिखी? क्योंकि यहाँ पर हमारा मीडियम जो है वो बदल गया। गिलास का ये जो भाग है इसके अंदर क्या भरी हुई है? हवा भरी हुई है। इतने भाग में क्या भरा हुआ है? इतने भाग में वाटर मतलब पानी भरा हुआ है। यहाँ मीडियम बदला है, इसीलिए पेंसिल हमें टूटी हुई दिखाई दे रही है। तो यही होता है रिफ्रैक्शन, ठीक है। चलो अब कई बच्चे रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन में कंफ्यूज हो सकते हैं। अब देखो रिफ्लेक्शन में क्या होता है, यहाँ पे मीडियम जो है वो बदलता नहीं है, यहाँ पे मीडियम बिल्कुल भी नहीं बदलता। जैसे कि इसमें क्या होता है कि यहाँ पर भी एयर है और जहाँ पर लाइट आई है वहाँ पर भी एयर है, तो यहाँ की जो किरण है वो सीधी सीधी आएगी, वो टूटेगी नहीं ऐसे। क्यों? क्योंकि मीडियम तो एक ही है, ठीक है। तो जब हम अपनी शक्ल शीशे में देखते हैं तो हमें बिल्कुल हूबहू दिख जाती है, है ना, कुछ भी टेढ़ा मेढ़ा हमें नहीं दिखता। तो ये है रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन में बस किरण आई और रिफ्लेक्ट होके सीधी ऐसी चली गई, उसमें ऐसे टूटा पना ऐसे बिल्कुल नहीं आता, वो सीधी जाती है क्योंकि मीडियम यहाँ पर भी एक है और मीडियम यहाँ पर भी सेम ही है। चलो अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये है आ, सदा तंसीक, सदा तंसीक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज। सदा तंसीक के बारे में पूछा है, जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया और कौन से देश के बीच में होती है सदा तंसीक। जॉइंट का मतलब है यहाँ इंडिया और दूसरे देश की बात करी गई है, तो क्या है? तुर्की, ईरान, सऊदी अरेबिया, एक ऑप्शन इसमें और आएगा, ये है ओमान, ठीक है। तो इसमें सही आंसर है सऊदी अरबिया, ठीक है। सऊदी अरब है, सऊदी अरब के बीच में होती है। अब ये जो है ये एक्सरसाइज जो है वो अभी हुई है, कब हुई है? ये हुई है उनतीस जनवरी से लेकर दस फरवरी के बीच में हुई है, राजस्थान में हुई है, ठीक है। राजस्थान के कहाँ पर हुई है? ये हुई है बीकानेर डिस्ट्रिक्ट के पास, नियर बीकानेर, बीकानेर डिस्ट्रिक्ट के पास हुई है। और वहाँ पर क्या है? महाजन हिल्स हैं, महाजन रेंजेस हैं। तो अगर आपके क्वेश्चन में एग्जामिनर ये भी पूछ लेता है कि महाजन रेंजेस कहाँ पर हैं, तो हम सही आंसर लगा कर आएंगे, ये है राजस्थान में है, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया। चलिए अब देखिए, ये हमने उसी का फोटो लगा रखा है यहाँ पर और ये ऑप्शन यहाँ पर है ओमान, ठीक है। ये है, ये पहली बार हुई है इंडिया में और सऊदी अरब के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज है दो हज़ार चौबीस की। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है Kaladan multi modal transport project, Kaladan multi modal transit transport project किस किस के बीच में है? मतलब कलादान बहु मॉडल परिवहन परियोजना भारत और किस देश के बीच में है? देखो ये वैसे जो टॉपिक जो है बहुत पुराना है, कई सालों से आ रहा है कि कलादान ये जो मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है किस किस देश के बीच में है। कईयों को तो पता भी होगा, लेकिन जो नए बच्चे तैयारी करने के लिए आए हैं वो देख लीजिए, म्यांमार, थाईलैंड, श्रीलंका या बांग्लादेश। तो उसमें है म्यांमार के बीच में है, म्यांमार और इंडिया के बीच में है। चलो इसको हम एक यहाँ से समझते हैं, थोड़ा सा डायग्राम से समझ लेते हैं। ये देखिए ये है हमारा देश। अगर हम इसको ऐसे यहाँ से बनाएं तो ये ऐसे आएगा और यहाँ पर हमारा आता है नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। यहाँ पर क्या आता है, नॉर्थ ईस्ट आता है। तो अब देखो यहाँ पर इधर की तरफ कोलकाता पड़ता है, तो यहाँ पर कोलकाता पोर्ट है और यहाँ पर हमारा पड़ता है, यहाँ पर है ना, यहाँ पर पड़ता है म्यांमार। ये यहाँ पर बीच में बांग्लादेश आ जाता है, ठीक। यहाँ पर आ गया बांग्लादेश और ये आ गया म्यांमार। तो ये है आपकी बे ऑफ बंगाल, मतलब बंगाल की खाड़ी। तो कोलकाता पोर्ट से सबसे पहले सितवे पोर्ट, देखो ये वही है, ये जो हम यहाँ दिखा रहे हैं ना, ये कोलकाता पोर्ट है। यहाँ से सबसे पहली कनेक्टिविटी कहाँ होगी, समुद्र के जरिए होगी, बे ऑफ बंगाल से जाते हुए होगी, वो हो जाएगी सितवे पोर्ट में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक कलादान रिवर आएगी, फिर हमारा रास्ता रिवर से जाएगा। उसके बाद आ, ये मिज़ोरम है, मिज़ोरम से यहाँ पर ये रोड से हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन रूट हो गए, एक तो हो गया सी का, समुद्र का, और एक हो गया रिवर का, और एक हो गया रोड का रास्ता। तो एक तरह से कलकत्ता पोर्ट से हमारा जो यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट है हमारे देश का, है ना, यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट पार्ट है, पूरा नॉर्थ ईस्ट पार्ट है, पूर्वोत्तर राज्य है, पूर्वोत्तर राज्य जो है हमारे, है ना, जिनको सेवन सिस्टर्स बोलते हैं, सेवन बहनें बोलते हैं, वो यहीं पर सातों के सातों राज्य हैं यहाँ पर। तो उससे हमारे देश की जो मेन लैंड है, मेन लैंड की कनेक्टिविटी इन राज्यों से हो जाती है। ये उस चीज़ के लिए प्रोजेक्ट है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन हो गया, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब अगला क्वेश्चन है मिशन एस्पाइड क्या है? मिशन एस्पाइड क्या है? देखो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लाल सागर रेड सी में बहुत दिनों से क्या हो रहा है, प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो उसी के ऊपर ये क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है mission launch by US to help safeguard commercial traffic in the Red Sea. America की लाल सागर में व्यापारिक जहाज़ों की सुरक्षा के लिए चलाया गया क्या ये मिशन, या फिर ये ये जो मिशन है हमारे इसरो ने लॉन्च करा है, स्पेस मिशन है, या फिर क्या ये ईयू ने लॉन्च करा है कि रेड सी लाल सागर में ही कमर्शियल वेसल पर जो अटैक्स हो रहे हैं उससे बचाया जाए, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ये जो मिशन है ये यूरोपियन यूनियन मतलब कि यूरोपियन संघ ने लॉन्च करा है, ठीक है। ये नौ वाहन का ये ये वाला नौ वाहन है, ठीक है। तो नौ वाहन जो समुद्र में चलने वाले जो कमर्शियल वेसल हैं उनको उनको बचाने के लिए करा है। हाँ भैया, उन्हीं को बचाने के लिए करा है, यूरोपियन यूनियन ने लॉन्च करा है। ऑपरेशन का नाम एस्पाइड है। अब देखो थोड़े दिनों पहले यूएसए ने भी ऐसा ही मिशन लेकर आया था कि वहाँ से कि वहाँ से जितने भी जो कमर्शियल ट्रैफिक वेसल्स जा रहे हैं उनकी सेफ्टी हो सके। और उस ऑपरेशन का नाम था, वो था ऑपरेशन, ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन, ठीक है। और लाल सागर के ऊपर हम लोगों ने अपनी पूरी एक फुली डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, आप जाकर उसमें देख सकते हैं, आपका पूरा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा डायग्राम में देख लेते हैं, यहाँ पर मैप में देख लेते हैं। ये देखिए, ये है, हाँ देखो ये है, देखो ये सऊदी अरबिया आ गया यहाँ पे, ये, ये सऊदी अरबिया आ गया, यमन आ गया, ओमन आ गया, और यहाँ से ये अफ्रीका वाला आ रहा है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ठीक है, नीचे की तरफ अफ्रीका है। तो यहाँ पर क्या है कि यमन में हाउथी रेबल्स हैं, ठीक है, क्या नाम है, हाउथी रेबल्स कहो, आतंकवादी कहो, ठीक है। तो वो लोग क्या कर रहे हैं कि रेड सी से जाने वाले जो शिप्स हैं, कमर्शियल शिप्स जो जाते हैं ना, उनके ऊपर ड्रोन से हमला कर रहे हैं या फिर ऐसे ही हमला कर रहे हैं, सामान को लूट ले, लूट रहे हैं। तो थोड़े दिनों पहले इस पर यूएस, यूएसए ने अपने आप ऑपरेशन चला, जो मैंने अभी बताया है ऑपरेशन, अ, प्रॉस्पेरिटी गार्जियन, और अभी चलाया है ईयू ने चलाया है ऑपरेशन एस्पाइट, जिसकी हमने अभी यहाँ पर बात करी है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये घटनाएँ अभी घट रही हैं, इसलिए इन्हीं के बेसिस पर ऐसे ही क्वेश्चंस बनेंगे, तो हम आपके लिए वही कवर कर रहे हैं। ये, ये वर्ल्ड मैप में अगर आप देखेंगे तो ये अफ्रीका है, यहाँ पर ये अफ्रीका, यहाँ पर ये रेड सी है, तो ये उसी को बड़ा करके यहाँ पर दिखाया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, अ, माइमस सौरमंडल के, अ, किस ग्रह का उप-, उपग्रह है, ठीक है। माइमस जो है वो is the moon of which of the following planet, वो किस प्लेनेट का, प्लेनेट मतलब हो गया ग्रह का, मून मतलब उपग्रह हो गया, इसके बारे में पूछा है। मरकरी, जुपिटर, मार्स या फिर सैटर्न, किसका है? तो वो शनि ग्रह सैटर्न का है। अब इसको यहाँ पे देख लेते हैं डायग्राम में। ये देखिए, ये है सोलर सिस्टम। हमारे सोलर सिस्टम में कितने हैं? आठ ग्रह हैं, है ना, आठ ग्रह हैं। कौन कौन से हैं? Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn और नेपच्यून, ये हैं। तो हमने जो पढ़ा है माइमस, वो किसका है? वो शनि ग्रह का है, सैटर्न का है। अब इनको याद करने के लिए एक ट्रिक है, my very educated mother just shows us nine planet. अब प्लूटो पहले था लेकिन प्लूटो अब नहीं है तो उसको काट दिया गया है, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है सैटर्न का है, सैटर्न में है माइमस, मून है, प्लेनेट है। अब देखो उसको यहाँ पे भी देख लेते हैं हम लोग, एक और यहाँ पे हमने बना रखा है, ये है सैटर्न और यहाँ पर है माइमस। देखो ये रहा, ये माइमस है, इस तरह से टाइटन है, ये इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये थे हमारे क्वेश्चंस। अगर आपको इन क्वेश्चंस में से कोई भी डाउट है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ।
हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिन बच्चों को ज़रूरत है उन बच्चों के साथ शेयर करें, ठीक है, क्योंकि विद्या बढ़ने से बढ़ती ही है, कभी नहीं घटती। जितना आप शेयर करोगे उतना वो बढ़ेगी, हमारे समाज में उतनी विद्या फैलेगी, उतना उतना स्टैंडर्ड हमारे समाज का बढ़ेगा, ठीक है। और चैनल को आप सभी सब्सक्राइब करें और दूसरे बच्चों से भी इसको सब्सक्राइब कराएं और हमारे इस प्रयास में आप भी हमारा साथ दें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Happy learning.